सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। Jassi Tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। मंगलवार का है दिन और तारीख है 17 सितंबर 2024, 17 सितंबर 2024 एंड it's a Tuesday. मंगल को मंगल हो सबका, यही मेरी कामना है। दोस्तों, कल हमने बात की थी, कल सुबह सुबह हमने किस चीज़ पर बात की थी? एफ I eyes और डी I eyes के डेटा पर। और हमने बात की थी कि सोमवार के लिए जो डेटा था, मतलब शुक्रवार को जो हुआ, उसमें क्या हुआ था कि शुक्रवार को एफ I eyes और डी I eyes दोनों के दोनों कैश में नेट बायर्स थे। और मैंने क्या कहा था कि जब भी ऐसी स्थितियां होती हैं तो ज़्यादातर टाइम ये होता है कि रेंज बाउंड रह जाती है मार्केट और ऑप्शन बायर्स को पैसा बनाने का मौका नहीं मिलता है। और आपने कल देखा, सोमवार को देखा कि कुछ ऐसा ही ऑप्शन बायर्स के हाथ तो ऐसा ही लगा। क्या डेटा आज वैसा ही है? क्या डेटा में कोई चेंज है? आइए जरा एक बार को आज देखते हैं। एफ I eyes और डी I eyes की अगर बात करेंगे तो कल कैश में नेट सेलर्स बन के गए हैं विदेशी संस्थागत निवेशक 1634.98 करोड़, लगभग लगभग 1635 करोड़ के कैश में नेट सेल में बैठे हैं आपके प्यारे विदेशी संस्थागत निवेशक। और दूसरी तरफ D I Is, domestic institutional investors, घरेलू संस्थागत निवेशक जो हैं सात सौ चौवन करोड़, 754 करोड़ के नेट बाय में जरूर जरूर बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको कहा कि क्या डेटा चेंज हो गया है, डेटा में थोड़ा फर्क जरूर आ गया है। हालांकि अगर बात करें Nifty, bank Nifty, mid cap Nifty, fin Nifty, ये सभी के सभी इंडाइसेस जो हैं ये सभी अभी भी नौ डेमा के ऊपर हैं। तो डेमास पर तो अभी भी हम बेयरिश तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन डेटा कुछ और कह रहा है आज। आइए देखते हैं कि क्या कहता है कल का डेटा। finnifty में अगर हम देखेंगे डेरिवेटिव्स का, एफ I I का डेरिवेटिव स्टैटिस्टिक्स, तो finnifty में कल विदेशी संस्थागत निवेशक finnifty फ्यूचर्स में न्यूट्रल गए हैं। अब आप कहेंगे न्यूट्रल जाने का मतलब क्या हुआ? 12.87 करोड़ का उन्होंने finnifty फ्यूचर बाय किया है, उसके खिलाफ 12.57 करोड़, 12.57 करोड़ का सेल किया है finnifty फ्यूचर्स। तो मैं इसको न्यूट्रली कहूंगा, कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। वहीं banknifty की बात करेंगे तो banknifty में बहुत सॉलिड बाइंग करके गए हैं, banknifty फ्यूचर्स को ये बाय करके गए हैं। midcap nifty फ्यूचर्स में 1800, अब ये समझ लीजिए 120 करोड़, 120 करोड़ का बाय किया है इन्होंने midcap nifty फ्यूचर को, और 212 करोड़ का किया है sell Nifty mid cap futures. यानी कि मिड कैप फ्यूचर्स में क्या करके गए हैं, सेल करके गए हैं। और निफ्टी फ्यूचर्स में क्या करके गए हैं, निफ्टी फ्यूचर्स में दोस्तों, निफ्टी फ्यूचर्स में ये न्यूट्रल होकर गए हैं। अब आप कहेंगे कि न्यूट्रल कैसे, न्यूट्रल कैसे? न्यूट्रल ऐसे कि 825 करोड़ के करीब की इनकी फ्यूचर्स बाय किया है इन्होंने निफ्टी का, और सात सौ चौरासी करोड़, कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है, 784 करोड़ का इन्होंने सेल किया है निफ्टी का फ्यूचर। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे निफ्टी मिड कैप से। शुरुआत आज निफ्टी मिड कैप से करते हैं। कल आप लोगों ने निफ्टी मिड कैप की एक्सपायरी देखी, मजा नहीं आया, मजा नहीं आया। कल हमने बातचीत की थी कि तेरह चार सौ, चार सौ पांच के ऊपर अगर टिकने लगेगा ना, तब हम अपसाइड के बारे में सोचेंगे। याद होगा आपको 407, 13407 का हाई लगा था कल, उसके ऊपर गया ही नहीं और उसके बाद तो नीचे आता गया, नीचे आता गया, शायद दो, तेरह दो सौ चौवन, तेरह दो सौ पचपन का लो भी कल ही लगा है। आज के लिए बात कर लेते हैं। आज हम लोग जब तक 13407, अब हम कल दो तेरह दो सौ पचहत्तर पर क्लोज हो रहे हैं, 13275 पर क्लोज हो रहे हैं। लेवल की बात करेंगे तो 13407 के ऊपर ही बाइंग करेंगे। अब हम 13407 के ऊपर 13443, तेरह चार सौ तिरालीस, तेरह चार सौ अस्सी, ये अपसाइड के लेवल्स आ रहे हैं। लेकिन अब हम अगर बात करेंगे कि भाई इसका जो आपका निफ्टी मिड कैप है इसकी सिचुएशन क्या है, इसकी अगर सिचुएशन देखेंगे डेमास पे, तो डेमास पर क्या सिचुएशन है। जब हम डेमास पर सिचुएशन देखेंगे तो अभी भी हम नौ डेमा के ऊपर हैं, यानी कि तेरह दो सौ, तेरह दो सौ पांच हमारे लिए बेस्ट सपोर्ट है, 13205 हमारे लिए बेस्ट सपोर्ट है। अगर कोई gap down मिल जाए, अगर कोई डिप मिल जाए तो 13200 का एक बार को सपोर्ट लेके अपसाइड के लिए ये जा सकता है। लेवल्स अपसाइड की मैंने बताई दी हैं, लेकिन फिर भी अगर हम बात करेंगे लेवल्स की तो लेवल्स पे कल 13254 का लो है, वो टूटता है तो तेरह दो सौ पाँच तक एक बार को आ सकता है। तेरह दो सौ पाँच पे अगर मिलता है मुझे तो मैं तो वहां पे एक अपॉर्चुनिटी के तौर पे इसको ढूंढूंगा, तेरह दो सौ पाँच के आसपास बाइंग के सोचूंगा। लेकिन अगर वो भी टूटता है तो thirteen one seventy, one seventy three, तेरह एक सौ सत्तर, एक सौ तिहत्तर तक जा सकता है आपका निफ्टी मिड कैप। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जरा कि किस तरह से आपका चल सकता है निफ्टी बैंक, banknifty, जिसके बारे में हमने चर्चा की है कि निफ्टी बैंक में क्या करके गए हैं आपके प्यारे विदेशी संस्थागत निवेशक। नेट में बायर्स हैं, फ्यूचर्स में बाय करके गए हैं, फ्यूचर्स में वो बाय करके गए हैं। और जब हम देखते हैं banknifty के हालात तो banknifty देखिए 52 153 पर क्लोज हुआ है कल, बावन एक सौ तिरपन पर क्लोज है। लेकिन जब तक हम बावन दो सौ आठ, दो सौ दस के ऊपर, fifty two, two hundred eight, two hundred ten के ऊपर ना चलना स्टार्ट हो, बाय साइड के बारे में नहीं सोचेंगे। 52 208, 209 के ऊपर चलना स्टार्ट करता है तो 52 370, 371 का एक रुख आ सकता है, बावन तीन सौ सत्तर इकहत्तर, और वो भी पार हुआ तो बावन पाँच सौ का लेवल एक बार को हमको देखने को हो सकता है प्राप्त। 52 500 के बाद 52 610, 611 का भी लेवल आ जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगा। वहीं दोस्तों ऑन द डाउन साइड 51 920, 921 कल का लो है, लेकिन हमने यहाँ पे लेवल जो लिया है वो लिया है 51 895, इक्यावन नौ सौ के नीचे, इक्यावन आठ सौ पचानवे के नीचे अगर जाना स्टार्ट करेगा तो हम उससे नीचे के लिए जाना स्टार्ट कर देंगे इक्यावन छः सौ चौहत्तर, fifty one six seventy four, और अगर वो भी टूट गया तो इक्यावन पाँच सौ बीस, fifty one five hundred nineteen, five hundred twenty तक का लेवल एक बार को bankNIFTY में हमको देखने को हो सकता है प्राप्त। याद रखिएगा कि अभी भी वैसी मूवमेंट नहीं दे रहा bankNIFTY जैसे इसको देनी चाहिए। Nifty, midcap Nifty, finnifty ने भी कल ऑल टाइम हाई लगाया है, कल ही लगाया है, लेकिन bankNIFTY अभी भी वो जोर नहीं दिख रहा इसमें। मतलब सभी इंडाइसेस पूरा जोर लगा रहे हैं, लेकिन इसको क्या हो रहा है समझ अभी भी नहीं आ रहा। HDFC bank को थोड़ा सा कुछ करना पड़ेगा भाई, कुछ ना कुछ उसको चलना पड़ेगा, दौड़ना पड़ेगा, तभी इसमें भी जान आएगी। खैर अब बात कर लेते हैं NIFTY 50 की, उसके बाद करनी है हमको finnifty की भी बात। NIFTY 50 की जब बात करते हैं तो पच्चीस तीन सौ तिरासी, twenty five three eighty three पर कल क्लोजिंग हुई है, पच्चीस चार सौ पैंतालीस, twenty five four forty five का हाई लगा है, ऑल टाइम हाई लगा है कल उस पर भी। तो अब हम जब आपको पता है जब ऑल टाइम हाई पर होते हैं तो हम ऑल टाइम हाई के ऊपर ही बाइंग के बारे में सोचेंगे। ट्वेंटी फाइव फोर फोर्टी फाइव के ऊपर जब तक नहीं जाएगा हम बाइंग के बारे में नहीं सोच रहे। पच्चीस चार सौ सतहत्तर, twenty five four double seven, उसके बाद लेवल आ सकता है। और अगर वो भी पार होता है तो पच्चीस पाँच सौ छः, पच्चीस पाँच सौ छः, that is twenty five five zero six, and above that we might be able to see somewhere around twenty five five thirty four, five thirty five. उसके बाद पच्चीस पाँच सौ छः के बाद पच्चीस पाँच सौ चौंतीस, पैंतीस का लेवल भी एक बार को अप साइड में हमको देखने को हो सकता है प्राप्त। अब डाउन साइड की भी बात कर लेते हैं। कल का लो क्या है? पच्चीस तीन सौ छत्तीस, twenty five three thirty six. और कल सुबह भी मैंने ये बात की थी, twenty five three hundred for us remains as an excellent support. Put writers का भी सपोर्ट हुआ है। तो पच्चीस तीन सौ छत्तीस अगर टूटता भी है तो एक बार को पच्चीस दो सौ नब्बे से तीन सौ का जो लेवल है वो एक अच्छा सपोर्ट काम कर सकता है। बट अगर ट्वेंटी फाइव टू नाइन्टी भी टूट गया तो उसके बाद हमको और चालीस पॉइंट के करीब मिल सकते हैं, जो कि हमको ट्वेंटी फाइव टू फिफ्टी, पच्चीस दो सौ पचास की ओर लेके जा सकते हैं। अब आगे जब मैं बात करूंगा तो दो ट्विंस की बात करूंगा, बजाज के ट्विंस की, उनकी बात करूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि NIFTY 50 में आज भी बजाज ट्विंस का रोल अच्छा रह सकता है। कल बजाज ट्विंस अगर चल जाते ना तो सोने पे सुहागा हो जाता, लोगों को पैसा बनता। कल बैंकिंग ऊपर लेके जाने को तैयार था, लेकिन फाइनेंशियल सर्विसेज में बजाज ट्विंस जो थे, बजाज फिनसर्व और bajaj finance, उन्होंने क्या कर रखा था आपको मालूम ही है। क्यों ऐसा हुआ वो भी आपको बता देता हूं, क्योंकि बहुत लोग चाहते हैं सुनना कि भाई क्यों ऐसा हुआ, क्यों। बजाज हाउसिंग, बजाज हाउसिंग का आईपीओ आया दुगने रेट पे खुला साहब, डबल पे।
बहुत बहुत मुबारक पहले तो जिनको वो लग गया है। और मैं, मेरे से अक्सर मेरे दोस्त पूछते रहते हैं कि क्या करना चाहिए, तो मैं किसी को ऐसे राय तो नहीं देता, लेकिन यार जब डबल मिल रहा है तो क्या करना चाहिए? वो तो सिंपल, कुछ सोचने की ज़्यादा ज़रूरत तो है नहीं उसमें कि भाई 50% बुक कर लेना चाहिए, मतलब जो आया हुआ है अपनी कम से कम कैपिटल जो है उसको सेफ गार्ड करना चाहिए, करना चाहिए ना। तो भाई अगर सेफ गार्ड किया है आपने कैपिटल को तो बहुत अच्छी बात है। अब आज देखेंगे बजाज हाउसिंग में क्या होता है और bajaj finance और बजाज फिनसर्व किस तरफ चलते हैं, वही रुख तय करेंगे आज finnifty की एक्सपायरी का भी। और अब हम बात करने लगे हैं finnifty की एक्सपायरी की ही। finnifty कल अगर बात करेंगे तो तेईस चार सौ के आसपास मंडरा रहा था, twenty three four hundred, twenty, twenty four thousand के आसपास, तेईस नौ सौ नब्बे, चौबीस हजार, ट्वेंटी फोर थाउजेंड के आसपास मंडरा रहा था। Twenty four thousand eighty one का कल हाई लगा है, ऑल टाइम हाई लगा है, चौबीस हजार इक्यासी का ऑल टाइम हाई लगा है। लेकिन जो पार्टी थी finnifty की वो बजाज फिन्स ने खराब कर दी। अब दोस्तों आज हम कहां से अपसाइड के बारे में सोचेंगे? अगर हम 24,000 की बात करेंगे तो यहां पर एक पेन एरिया है, दोनों पुट राइटर्स भी हैं वहां पे, इस ऐसा नहीं है कि पुट राइटर्स नहीं है, लेकिन कॉल राइटर्स ने अभी भी वहां पकड़ बना रखी है जबरदस्त। तो अगर हम बात करें 24,000 के ऊपर चलने लगता है तो 24,045 एक लेवल आता है हमारे लिए। अब ये 24,045 के अगर हम ऊपर रहते हैं तब तो हम लोग समझ लीजिए कि अपसाइड के लिए बिल्कुल खुली तैयारी है हमारी। 24,045 के ऊपर 24,080 81, 24,081, उसके ऊपर गए तो 24,115, 24,115, 116, उसके ऊपर गए तो 24,180, 24,200, 24,180, 24,200 तक के लेवल्स अपसाइड में देखने को मिल सकते हैं। ऑन द डाउन साइड ये याद रखिएगा कि तेईस नौ सौ नब्बे के आसपास कल हमारी क्लोजिंग है। Twenty three nine hundred put writers का जोन है। तेईस नौ सौ, तेईस नौ सौ तीस, तेईस नौ सौ बत्तीस कल का लो है, तो तेईस नौ सौ बत्तीस बहुत अच्छा सपोर्ट रहना चाहिए। तेईस नौ सौ पचास पर भी पुट राइटर है, तेईस नौ सौ पर तो अच्छा पुट राइटर है ही। तो अगर तेईस नौ सौ तीस के नीचे जाना स्टार्ट करते हैं तो ये समझ लीजिए कि यहां से हमको तेईस नौ सौ या फिर ये कहिए तेईस आठ सौ तिरासी तक का एक डिप मिल सकता है। अगर ये डिप मिलता है तेईस नौ सौ, तेईस आठ सौ नब्बे, आठ सौ तिरासी तक का कोई डिप मिलता है, ओपनिंग में मिल जाए या थोड़ा सा जल्दी मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है, तो भाई मेरे लिए तो ये बाइंग अपॉर्चुनिटी होगा। लेकिन अगर उसके नीचे भी गया, 880 के नीचे जाता है, तो ये समझ लीजिएगा तेईस आठ सौ पैंतीस की ओर सीधा सीधा रुख हो सकता है finnifty का। आपको फोकस किस पे करना है? बजाज ट्विंस पे तो करना ही करना है, साथ में आपको फोकस करना है HDFC bank, ICICI bank, State Bank of India. अब आप कहेंगे finnifty की एक्सपायरी है और ये बैंक्स के नाम ले रहा है, क्योंकि बैंक्स जो मैंने नाम लिए हैं ICICI bank, HDFC bank, HDFC bank सबसे बड़ा स्टॉक है finnifty का भी, निफ्टी का भी एंड banknifty का भी।
ICICI bank another big big, ठीक है। तीसरा जो स्टॉक है आपके सामने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है और एक्सिस बैंक है। कोटक बैंक का तो मैं इतना ज़्यादा वो देखता नहीं हूँ, ज़्यादा उस पर फोकस किया नहीं है तो मैं उसका नाम नहीं ले रहा हूँ क्योंकि मेरा उस पर फोकस इतना ज़्यादा नहीं रहता है। हालांकि वेटेज उसका भी अच्छा खासा है, बट मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अगर मैनेजमेंट ऑफ इंडेक्स हो गई तो हमको फोकस आईसीआईसीआई, HDFC और एक्सिस और एसबीआईएन ये चार पे रख लेंगे तो हमारा काम इससे बन जाएगा। IT पर फोकस, मतलब अपार्ट फ्रॉम finnifty अगर बात करें तो हमको IT पर भी, अगर कोई निफ्टी में ट्रेड कर रहा है तो उसको IT पर भी फोकस रखना जरूरी है कि किस तरह से टीसीएस और इन्फी आज काम करते हैं। Wipro, Wipro is you know one stock जिस पर हमारी कड़ी तीखी तेज नजर होनी जरूरी है। और दोस्तों ऑटो सेक्टर, ऑटो सेक्टर पे आप लोगों को पता है अभी कुछ दिनों में आ, मुझे लगता है HDFC ऑटो सेक्टर पे नतीजे आपको पता है कोई बहुत खास नतीजे तो नहीं आए हैं, ठीक है। इतनी ज़्यादा इन्वेंट्री डीलरशिप्स पे खड़ी है कि पूछिए मत, डीलरशिप्स पे बहुत ज़्यादा इन्वेंट्री खड़ी है। तो अब नतीजे कैसे आने हैं वो कुछ ना बोलूं, जो आए हैं वो आपको पता है, और अब जो आने वाले हैं उन पे कुछ ना बोलूं तो बेहतर है। और quarterly results HDFC bank, HDFC bank के नतीजे आप लोगों ने देखे ही हैं किस तरह से आए हैं। और एक न्यूज़ भी थी HDFC bank के ऊपर, वो भी जरा आप देख लें तो बहुत ही मेहरबानी होगी, क्योंकि क्वार्टर टू के रिजल्ट्स जो हैं HDFC bank जो है अपनी अक्टूबर नाइनटीन्थ को HDFC bank to announce quarter two financial year 25 earnings report on October 19, 19 अक्टूबर को ये अर्निंग्स रिपोर्ट अपनी देने वाला है। अर्निंग्स रिपोर्ट, रिजल्ट्स नहीं, ठीक है, अर्निंग्स रिपोर्ट जो कि रिजल्ट का बहुत बड़ा दारोमदार रखते हैं। तो जरा इस पर भी थोड़ा फोकस रखिएगा। और अगले दो तीन, अगले दो तीन दिन यानी कि 19 तक बहुत कुछ इसमें भी धमा चौकड़ी मच सकती है। अगर अच्छे रिपोर्ट्स आ रही होंगी ना, अर्निंग्स अगर अच्छी होंगी तो आज और कल में जोर लगा देगा ये फिर पूरा, मतलब बम्बैस्टिक finnifty और बम्बैस्टिक एक्सपायरी ऑफ कल को banknifty की भी हो सकती है। लेकिन याद रखिएगा कि आज हमको एक्सपायरी रिलेटेड जो भी है, जो ट्रेड कर रहे हैं वो या तो अगली एक्सपायरी में ट्रेड करें, नहीं तो जितनी हल्की हो सके उतनी क्वांटिटी हल्की रखिए। कल भी आप लोगों ने देखा मिड कैप में क्या हुआ, जो एक्सपायरी में ट्रेड कर रहे थे उनको बायर्स को, ऑप्शन बायर्स को कुछ खास नहीं मिला। तो भाई अपनी पोजीशंस को हल्का रखिएगा, स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉसेस रखिएगा। 15-20 मिनट में अगर प्रॉफिट आता है तो ले लो, नहीं तो ज़्यादा देर बैठने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी ट्रेड से मोहब्बत करने की ज़रूरत नहीं है।
दोस्तों सत्रह हो गई आज, सत्रह सितंबर। कल अठारह सितंबर को हम लोग नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं। जो भी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो आज फाइनल डे है रजिस्ट्रेशन का, आज रजिस्टर कर लीजिए। बाद में मत कहिएगा जी हमने रजिस्टर नहीं किया, तो आज जिसको भी आना है आज आ जाए और आज ही वो अपना फ़ी पेमेंट करके रजिस्टर कर ले। टेन थाउजेंड रुपीज़ फीस है, ट्वेल्व डेज़ का बैच है, जो कि आप फ़ोन पे, पेटीएम, जी पे से पेमेंट करके इसमें ज्वाइनिंग कर सकते हैं। फीस टेन थाउजेंड रुपीज़ है, नंबर है seven eight three four seven eight three four, I repeat seven eight three four eight seven six seven three six. ये number description of the video में दिया हुआ है और pin message of the video में भी दिया गया है। याद रखिएगा, जो भी बातचीत हुई है सिर्फ और सिर्फ अकेडमिक पर्पसेस से हुई है, इसका बाय सेल की सलाह से कोई लेना देना नहीं है। बाय सेल की सलाह के लिए आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कीजिएगा बातचीत। उम्मीद करता हूं आप ऑलरेडी वीडियो को लाइक कर चुके होंगे, नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ। एंड माय डियर फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे लिंक से सैमको में अकाउंट नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे रखा है, जरूर खुलवाइए और आने वाले संडे एक फ्री सेशन जरूर पाइए जूम एप्लीकेशन पर। शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद, good luck for today's finnifty expiry. Bye bye.